आज मैं आपके साथ मसूर की दाल का एक ऐसा face pack शेयर करने जा रही हूँ, जिससे आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा निखार आएगा, ये आपकी खूबसूरती को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देगा, इससे सारे दाग धब्बे, टैनिंग दूर हो जाएगी और आपकी स्किन बहुत ही ग्लो करने लगेगी। तो स्टार्ट करते हैं ये Face pack बनाना। तो सबसे पहले इस Face pack को बनाने के लिए आपको मसूर की दाल चाहिए। मसूर की दाल को मिक्सी के जार में डालकर पीसकर इसका पाउडर तैयार करें। तो यहाँ पर मैं एक बाउल में डाल रही हूँ दो चम्मच मसूर की दाल का पाउडर। मसूर की दाल में protein, calcium, carbohydrate, potassium, sulphur जैसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारी डलनेस को, दाग धब्बों को दूर कर हमारी स्किन पर बहुत ही अच्छा निखार लाती हैं। अब इसमें ऐड करना है आधा चम्मच ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन में चमक लाता है, दाग धब्बे दूर करता है, हमारी स्किन में नमी बनाए रखता है। अब आपको ग्लिसरीन के बाद इसमें ऐड करना है गुलाब जल। तो मैं इसमें यहाँ पर तीन चम्मच गुलाब जल ऐड कर रही हूँ। गुलाब जल एक बहुत ही अच्छा टोनर होता है, क्लिनज़र होता है, ये हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे तरीके से साफ़ करता है। अब इसमें आपको ऐड करना है नींबू का रस। तो मैंने इसमें एक चम्मच नींबू का रस डाला है। नींबू एक बहुत ही अच्छा ब्लीचिंग एजेंट होता है, ये हमारी स्किन से दाग धब्बे दूर करके हमारी स्किन को एकदम साफ बना देता है। अब इस सबको अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता है, नींबू से कोई एलर्जी है, तो आप इसकी जगह टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। हर चीज़ हर किसी की स्किन को सूट नहीं करती है, इसलिए जो चीज़ें आपकी स्किन को सूट करती हैं आप उन्हीं का इस्तेमाल करें। मसूर की दाल में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि इससे आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा चेंज आता है। स्किन पर जो भी दाग धब्बे, Pigmentation, टैनिंग की प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है। मसूर की दाल का यूज़ करने से ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स भी रिमूव होते हैं और मसूर की दाल हमारी स्किन में बहुत ही अच्छी कसावट लाती है। यहाँ पर ये पैक बनके तैयार हो गया है। इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं बता देती हूँ। इसे आपको इस तरह अपने फेस पर सर्कुलर मोशन में धीरे-धीरे मसाज करते हुए लगाना है। चार से पाँच मिनट तक इसी तरह मसाज करनी है। जिन लोगों की स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहती है उन्हें केवल वीक में एक बार ही इस पैक को अपने फेस पर लगाना है, क्योंकि मसूर की दाल हमारी स्किन को थोड़ा और ड्राई बना देती है। और उन्हें ये भी याद रखना है कि इस पैक में ग्लिसरीन ज़रूर ऐड करें। ऑयली और नॉर्मल स्किन वाले लोग वीक में कम से कम दो बार इसे अपने फेस पर अप्लाई करें। अब इस तरह चार पाँच मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करने के बाद आप नॉर्मल वाटर से धोकर इसे साफ़ कीजिए और इसके बाद अपने फेस पर कोई भी मॉइस्चराइज़र जो आप लगाते हो उसका इस्तेमाल ज़रूर करें। इस पैक से आपकी स्किन बहुत ही टाइट, ब्राइट, glowing, स्पॉटलेस हो जाएगी। आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा निखार आएगा। रेमेडी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।